राम वर्णाश्रम निज निज धर्म निरत वेद पथ लोक। चलहि सदा पावहि सुख है नहीं भय शोक न रोग। सब लोग अपने अपने वर्ण और आश्रम के अनुकूल धर्म में तत्पर हुए सदा वेद मार्ग पर चलते हुए हैं और सुख पाते हैं। उन्हें ना किसी बात का भय है, ना शोक है और ना कोई रोग ही सताता है। देह के दैव के भौत के तापा, राम राज नहीं काहू व्यापा। सब नर करहि परस पर प्रीति, चलहि स्वधर्म निरत श्रुत नीति। राम राज्य में देह के दैविक और भौतिक ताप किसी को नहीं व्यापते। सब मनुष्य आपस में प्रेम करते हैं और वेदों में बताई हुई नीति मर्यादा में तत्पर रहकर अपने अपने धर्म का पालन करते हैं। चार चरण धर्म जग माही, पूर रहा सपनहु अघ नाही। राम भगति रत नर अरु नारी, हो सकल परम गति के अधिकारी। धर्म अपने चारों चरणों सत्य सोच दया और दान में से जगत में परिपूर्ण हो रहा है। स्वप्न में भी कहीं पाप नहीं है। पुरुष और स्त्री सभी राम भक्ति के परायण हैं और सभी परम गति मोक्ष के अधिकारी हैं। अल्प मृत्यु नहीं कवन पीरा, सब सुंदर सब बिरुज शरीरा। नहीं दरिद्र को दुखी न दीना, नहीं को अबुध न लक्षण हीना। छोटी अवस्था में मृत्यु नहीं होती, ना किसी को कोई पीड़ा होती है। सभी के शरीर सुंदर और निरोग हैं। ना कोई दरिद्र है, ना दुखी है, ना दीन ही है और ना कोई मूर्ख है और ना सब लक्षणों से हीन ही है। श्रीराम। सब निर्दम्भ धर्म रति पुनी, नर अरु नार चतुर सब गुनी। सब गुण सब गुणाज्ञ पंडित सब ज्ञानी, सब कृतज्ञ नहीं कपट सयानी। सभी दंभ रहित हैं, धर्म परायण हैं और पुण्यात्मा हैं। पुरुष और स्त्री सभी चतुर और गुणवान हैं, सभी गुणों का आदर करने वाले और पंडित हैं तथा सभी ज्ञानी हैं, सभी कृतज्ञ दूसरे के किए हुए उपकार को मानने वाले हैं। कपट चतुराई धूर्तता किसी में नहीं है। <clears throat> राम राम राज भगन, राम राम राज नभगेश सुन, सचराचर जग माहि काल कर्म स्वभाव गुण कृत दुख काहू नाही। लखन श्री रामचंद्र की जय। काकभूषण जी कहते हैं, हे पक्षी राज गरुड़ जी, सुनिए श्री रामचंद्र जी के राज में जड़ चेतन सारे जगत में काल कर्म स्वभाव और गुणों से उत्पन्न हुए दुख किसी को भी नहीं होते हैं। श्री राम। भूमि सप्त सागर में खला एक भूप रघुपति कौशला। भुवन अनेक रोम प्रति जासु, यह प्रभुता कछु बहुत न तासु। अयोध्या में श्री रघुनाथ जी सात समुद्रों की मेखला कर धनी वाली पृथ्वी के एकमात्र राजा हैं, जिनके एक एक रोम में अनेकों ब्रह्मांड हैं। उनके लिए सात द्वीपों की यह प्रभुता कुछ अधिक नहीं। सुमहिमा समुझत प्रभु केरी, यह बरनत हीनता घनेरी। सो महिमा खगेश जिन जानी, फिर यही चरत न रति मानी। बल्कि प्रभु की उस महिमा को समझ लेने पर तो यह कहने में कि वे सात समुद्र से घिरी हुई सप्तद्वीपमय पृथ्वी के एक क्षेत्र सम्राट हैं, उनकी बड़ी हीनता है। परंतु हे गरुड़ जी, जिन्होंने यह महिमा जान ली, जान भी ली है, वे भी फिर इस लीला में बड़ा प्रेम मानते हैं। श्री राम। सो जाने कर फल यह लीला, कहीं महामुनि बरदम शीला। राम राज कर सुख संपदा, बरन न जस कै फनीस शारदा। क्योंकि उस महिमा को भी जानने का फल यह लीला इस लीला का अनुभव ही है। इंद्रियों का दमन करने वाले श्रेष्ठ महामुनि ऐसा कहते हैं। राम राज्य की सुख संपत्ति का वर्णन शेष जी और सरस्वती जी भी नहीं कर सकते। सब उदार सब पर उपकारी, वे प्रचरण सेवक नर नारी। एक नार व्रत रत सब झारी, ते मन बच क्रम पति हितकारी। सभी नर नारी उदार हैं, सभी परोपकारी हैं और सभी ब्राह्मणों के चरणों के सेवक हैं। सभी पुरुष मात्र एक पत्नी व्रती हैं। इसी प्रकार स्त्रियाँ भी मन, वचन और कर्म से पति का हित करने वाली हैं। दंड जातन कर भेद जह नर तक नृत्य समाजीत मन सुनय अस रामचंद्र के राज। लखन श्री रामचंद्र की जय, उमापति महादेव की जय, पवन सुत हनुमान की जय, गुसाई तुलसीदास की जय, बोल भाई सब संतन की जय।